नमस्कार दोस्तों, मैं शिव कुमार आपके सामने एक बार फिर हाजिर हूँ। ये एक छोटा सा <clears throat> स्टार्ट किया है अपने सेशन Static जीके और जितने भी current affairs, आज का जो current affairs है धीरे धीरे मैं इसको बढ़ाने की पूरी कोशिश करूँगा और उम्मीद है कि आप सभी को बहुत अच्छे से पसंद आएगा। तो बिना किसी देरी के आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन अपना ये है कि फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है। फिरोज शाह कोटला जो कि स्टेडियम है दिल्ली में, उसका नाम बदलकर क्या रखा गया है। अब आप बताइए इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है। इसका नाम बदलकर रखा गया है अरुण जेटली स्टेडियम। क्या रखा गया है? अरुण जेटली <coughs> अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया है, जो कि पूर्व वित्त मंत्री थे। सितंबर 2019 में, सितंबर 2019 में इसका नाम बदलकर रखा गया है। और इसमें एक जो स्टैंड है उसका नाम विराट कोहली के नाम पर रखा गया है, जो हमारे भारतीय क्रिकेट टीम के क्या हैं, कप्तान हैं। ओके, तो दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। तो पहले क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या है, अरुण जेटली स्टेडियम, क्योंकि इन्होंने इसी स्टेडियम की कायाकल्प चेंज की थी जब ये अध्यक्ष पद पर कार्यरत थे। तो दूसरा क्वेश्चन है हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है। हबीबगंज रेलवे जो स्टेशन है, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि ये है कहाँ पे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि हबीबगंज जो रेलवे स्टेशन है वो है एमपी में। एमपी कहाँ पे है? भारत में है, ठीक है। एमपी में भोपाल में है, यानी कि एमपी में कहाँ पे है ये, भोपाल में है, ठीक है, भोपाल, क्योंकि एमपी की जो राजधानी है वो क्या है, भोपाल है। आप सभी को समझ आ रहा होगा, मध्य प्रदेश की बात हो रही है। और इस जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन का जो नाम बदल कर रखा गया है वो है Atal Bihari Vajpayee, Atal Bihari Vajpayee railway station, Atal Bihari Vajpayee railway station इसका नया नाम रखा गया है। और ये जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है ये वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन है, बहुत ही ज़बरदस्त, जो कि पीपीपी मॉडल तहत कार्य करेगा, पब्लिक प्राइवेट और पार्टनरशिप के तहत कार्य करेगा, जो कि गम बंसल ग्रुप के अंडर काम करेगा ये, ठीक है। सरकार और बंसल ग्रुप दोनों मिलकर इसको चलाएंगे और वर्ल्ड क्लास है। अब जब एमपी की बात आ चुकी है, अब जब एमपी की बात आ चुकी है तो अब एक बात बताइए आप सभी कि अगर मैं आप सभी से बोल दूं कि जो एमपी है, एमपी की जो राजधानी है वो अभी अभी हमने चर्चा कर ली थी, क्या है, भोपाल है। अगर बात करें हम सीएम की, तो सीएम अभी अभी haal hi me जो कमलनाथ थे, कमलनाथ की सरकार गिरी थी, तो शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह जो चौहान जी हैं वो अपने क्या है, सीएम है एमपी के। और बात करें अगर गवर्नर की तो बताइए गवर्नर कौन है, तो गवर्नर है भगवान की दया से लाल जी टंडन है। गवर्नर कौन है, लाल जी टंडन है। और आगे बढ़ते हैं हम, उम्मीद है कि इतना आप सभी को समझ आया होगा। तो this is the most important question. Chenani Nashri सुरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? चेनानी नाशरी सुरंग का नाम बदलकर रखा गया है डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी टनल। कौन सी? डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी टनल रखा गया है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को समझ आ रहा है ये सिस्टम।
श्याम प्रसाद मुखर्जी टनल रखा गया है। और ये जो सुरंग है, इस सुरंग का नाम श्याम प्रसाद मुखर्जी टनल के नाम पर रखा गया है। और ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे कौन? ये थे जी जन संस्थापक। ये थे जो जन संस्थापक है ना, जिसको आज आप सभी जन संस्थापक या फिर आप ऐसा कह सकते हो कि यह भारतीय जनसंघ के संस्थापक रहे थे। भारतीय जनसंघ के संस्थापक जिसे आज भारतीय जनता पार्टी के नाम से जाना जाता है, इन्होंने इसकी स्थापना जो अक्टूबर अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में करी थी, क्योंकि ये जब कांग्रेस थी, जब भारत आज़ाद हुआ था, तब उस समय जो तत्कालीन सरकार थी, नेहरू जी की सरकार थी, उस वक्त उद्योग मंत्री पर कार्यरत थे। बट कुछ मुश्किलों की, कुछ अड़चन की वजह से इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि ये कभी भी ये नहीं चाहते थे, ये कभी भी यह नहीं चाहते थे कि इन्हें कि जो कश्मीर है, सॉरी, जो कश्मीर है उसे अलग किया जाए। इन्होंने उस वक्त भी 370 धारा को हटाने की मांग की थी, बट इन, इनकी बिल्कुल भी नहीं सुनी गई। उन्होंने यह संकल्प लिया उस वक्त की कि या तो वे जो जम्मू कश्मीर है उसे क्या करेंगे, अभिन्न अंग बनाएंगे, या फिर इसको प्राप्ति के लिए अपने प्राणों की आहुति दे देंगे। और इसको मद्देनज़र रखते हुए इस कार्य को करने के लिए वे बिना परमिट के, क्योंकि उस वक्त जो कश्मीर का अलग से झंडा और अलग से उनका जो लोगो होता था, ठीक है, तो वहाँ पर बिना किसके चले गए, परमिशन के चले गए, बिना परमिशन के चले गए, तो वहाँ पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और 23 जून उन्नीस सौ तिरपन को इनकी जो है वो मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और उसके बाद जो इस सुरंग के बारे में बातें हैं वो 9.28 किलोमीटर ये सबसे लंबी सड़क है, सबसे लंबी सड़क सुरंग है 9.28 किलोमीटर। अगर माइल की बात करें तो 5.8 माइल है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे से समझ पा रहे हैं। और इस जो सुरंग का दूसरा नाम है पत्नी टॉप व श्यामा टनल है। कौन सी है? पत्नी टॉप व श्यामा टनल है। उम्मीद है कि आप सभी को अच्छे से समझ आ रहा है, ठीक है। ओके सर, आगे बढ़ते हैं अब हम सभी। और ये किस किस को जोड़ती है? ये जम्मू कश्मीर और श्रीनगर के बीच की दूरी को लगभग 30 किलोमीटर दूरी तक कम करती है। तो चेनानी नाशरी सुरंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल इसका नया नाम है। देन नेक्स्ट वन, रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? रोहतांग सुरंग है, बताइए इसका जो नया नाम रखा गया है ये रखा गया है अटल सुरंग रखा गया है। क्या रखा गया है? अटल सुरंग रखा गया है, ठीक है। ये लीजिए जी, अटल सुरंग इसका नया नाम रखा गया है। और ये है कहाँ पे? रोहतांग है जो, ये जो रोहतांग सुरंग है ये रोहतांग दर्रे के नीचे बन रही है, ओके। और लेह और मनाली को जोड़ती है। ये किसको जोड़ती है? लेह व मनाली को जोड़ती है। किसको जोड़ती है? लेह और मनाली को जोड़ती है। और ये जो टनल है इसकी जो लंबाई है वो कितनी है? 8.8 किलोमीटर है। रोहतांग दर्रे के नीचे ये बन रही है। अब बात करते हैं कि रोहतांग दर्रा है ये हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है। अब जब हिमाचल प्रदेश की बात हो रही है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर हिमाचल प्रदेश का जो सीएम है, वो जो सीएम है बताइए कौन है? सीएम है हिमाचल प्रदेश का जयराम ठाकुर है। कौन है हिमाचल प्रदेश का सीएम? जयराम ठाकुर है। और उनका जो गवर्नर है, इनका जो गवर्नर है राज्यपाल है, सॉरी गवर्नर है, गवर्नर कौन है इनके? बंडारू दत्तात्रेय, बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे से समझ पा रहे हैं, ठीक है। एक कोशिश है, आगे देखते कितने कामयाब हो पाती है। सो नेक्स्ट वन क्वेश्चन है अपना, तो जो रोहतांग सुरंग का नाम है वो क्या है? अटल सुरंग है। नेक्स्ट वन है कि इलाहाबाद का नया नाम क्या है? इलाहाबाद का नया नाम बच्चे बच्चे को पता है, और क्या पता है इलाहाबाद का नया नाम है अपना जो वो होने वाला है और हो चुका है प्रयागराज। क्या है? प्रयागराज है। अब इलाहाबाद जो शहर है ये कहाँ पे है? यूपी में है। और यूपी की जो कैपिटल है सभी को पता है, यूपी की कैपिटल क्या है? लखनऊ है। यूपी के जो सीएम हैं वो योगी आदित्यनाथ जी हैं। और बात करें जब गवर्नर की, तो गवर्नर कौन है इसके? आनंदीबेन पटेल हैं। आनंदीबेन पटेल इसके क्या हैं? गवर्नर हैं। और सीएम इसके योगी आदित्यनाथ जी हैं, जिनके पिताजी का हाल ही में निधन हुआ है। तो छठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर क्या रखा गया है? कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर रखा गया है दीन दयाल बंदरगाह रखा गया है। और ये जो कांडला बंदरगाह ये गुजरात के कच्छ क्षेत्र में है। कहाँ पे है? गुजरात के कच्छ क्षेत्र में है। अब बात गुजरात की आई है तो इसकी जो कैपिटल है, कैपिटल क्या है? अहमदाबाद नहीं है, ध्यान रखा करो, गांधीनगर है। इसके जो सीएम जी हैं, जो सीएम सर हैं वो कौन हैं बताइए, किसी को पता है तो? इसके जो सीएम हैं वो विजय रूपानी हैं। और इनके जो गवर्नर हैं, ठीक है, इनके जो गवर्नर हैं, सॉरी ये आचार्य लिखना था, आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत, दे, तय है, तय, तय तकड़ी वाला, ठीक है, आचार्य देवव्रत हैं। और ये गुजरात में है। और ये जो कांडला बंदरगाह है ये भारत का प्रथम, भारत का प्रथम मुक्त व्यापार क्षेत्र था। कौन सा था? भारत का प्रथम मुक्त व्यापार क्षेत्र था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ रहा है और बिल्कुल सिंपल है। सातवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, थोड़ा इसको जूम कर देते हैं कि व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या रखा गया है। व्हीलर द्वीप का नया नाम बताइए, किसी को पता है तो। व्हीलर द्वीप का नया नाम है APG, APJ, sorry APJ Abdul Kalam द्वीप भी इसे रखा गया है। और बहुत ही ये अपने missile man of the India भी कहा जाता है इनको। अब बात करते हैं ये जो व्हीलर द्वीप है ये है कहाँ पे, तो भाई साहब ये है उड़ीसा में। और इसकी जो राजधानी है वो है भुवनेश्वर। इसकी जो राजधानी है भुवनेश्वर है। अब राजधानी की बात हुई तो सीएम की बात करेंगे तो सीएम है इनके नवीन पटनायक जी। कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। और बात फिर आगे बढ़ा पाएंगे तो गवर्नर की बात करेंगे तो गवर्नर बताइए कौन है। इसके जो गवर्नर हैं, इसके जो गवर्नर हैं वो कौन है?
गणेशी लाल हैं। कौन है जी? गवर्नर हैं इनके गणेशी लाल हैं, ठीक है, ओके। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, सातवां क्वेश्चन हुआ। आठवां, मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बताइए क्या रख दिया गया है? तो ये नाम रखा गया है Pandit Deendayal Upadhyay railway station. Pandit Deendayal Upadhyay railway station Mughal Sarai railway station का नाम बदलकर रखा गया है। ये है कहाँ पे? तो ये यूपी में है। अभी अभी चर्चा करी थी हम सभी ने, जो यूपी है, यूपी की जो कैपिटल है वो लखनऊ है, ठीक है। यूपी की जो कैपिटल है वो क्या है? ठीक है, कैपिटल है वो क्या है? लखनऊ है। और यूपी के जो सीएम जी हैं वो अभी भी किया था, योगी आदित्यनाथ जी हैं, और उनकी जो गवर्नर है वो आनंदीबेन पटेल हैं। तो ये अपना हुआ मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? दीन दयाल, पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर है, नील द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ठीक है, नील द्वीप का जो नाम बदलकर है वो क्या रखा गया है? तो नील द्वीप का जो नाम बदलकर रखा गया है वो है शहीद दिवस रखा गया है, सॉरी शहीद द्वीप रखा गया है। अब आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ कि अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार पर छोटे छोटे पाँच सौ बहत्तर द्वीप हैं और उनमें से तीन द्वीपों का नाम है वो बदल कर रखा गया है, जिसमें से एक तो नील द्वीप हुआ, वो कौन सा हो गया, शहीद दिवस हो चुका है, और दूसरा इसी में छिपा हुआ है स्वराज द्वीप एक नया नाम है और बोस द्वीप एक नया नाम है। जो रोस द्वीप है, जो रोस द्वीप है उसका नया नाम रखा गया है सुभाष चंद्र द्वीप। कौन सा रखा गया? सुभाष चंद्र बोस द्वीप, पूरा नाम है सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा गया है। और स्वराज द्वीप नया नाम है, ये है किसका नया नाम? हैवलोक एक द्वीप था, हैवलोक आइलैंड, हैवलोक द्वीप का नाम चेंज कर कर क्या रख दिया गया है? स्वराज रख दिया गया है। क्या रख दिया गया है? स्वराज। तो रोज से बोस याद रखना और हैवलोक से स्वराज याद रखना। और जो नील है, ये नील द्वीप का नया नाम ये कौन सा हो गया? शहीद द्वीप हो चुका है, ठीक है। चलिए सर, इतनी जानकारी आपको दी। अब है दसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और ये क्या बोल रहा है आप सभी को। इसने कहा कि बोगीबील पुल का नाम बदलकर क्या रखा गया है। तो बोगीबील पुल का जो नाम बदलकर रखा गया है वो है अटल सेतु रखा गया है। अटल सेतु इसका नाम है और ये डबल डेकर पुल है, यानी कि इसमें रेल पथ, रेल पथ व सड़क पथ दोनों ही हैं। और ये है कहाँ पे? तो यह असम में, असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है। कौन सी नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है। अब असम की चर्चा करते हैं तो भी बताएंगे आपको। सबसे पहले इसकी जो लेंथ की लंबाई है, जो लेंथ है वो इसकी है 4.94, लगभग 5 किलोमीटर है। और इसका जो इनॉग्रेशन किया गया था ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी मोदी जी के द्वारा किया गया था, ठीक है। और ये था क्या जी?
इसको किया था, इसका जो इनॉग्रेशन किया था ये 25 दिसंबर 2018 और 25 दिसंबर को सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसे कि अटल बिहारी वाजपेयी जी की, अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती दिवस के रूप में हमें सुशासन दिवस मनाया जाता है। और जो सुशासन दिवस है ये पहली बार 2014 में मनाया गया था। अब बात करते थे असम की। अब जो असम है, बताइए आप सभी, जो असम है इसकी जो राजधानी है, राजधानी बताइए क्या है? असम की जो राजधानी है वो है दिसपुर है, ठीक है। बात करें इसके सीएम की तो इसके सीएम मेरे को असम से सोनोवाल याद रखता हूँ, सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद सोनोवाल हैं। और गवर्नर की बात करें, अगर हम गवर्नर की बात करें तो जगदीश मुखी हैं। कौन है? जगदीश मुखी हैं। तो आप बताइए यूपी के गवर्नर कौन थे? थोड़ी देर पहले किया था, आनंदीबेन पटेल हैं। कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। चलिए सर, ग्यारहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, स्वच्छ भारत अभियान का नाम बदलकर क्या रखा गया? स्वच्छ भारत अभियान जो पहले चलाया गया था, बड़े जोर शोर से चलाया गया था, इसका जो नया नाम है वो क्या रखा गया है? इसका नया नाम रखा गया है सुंदर भारत रखा गया है। अब स्वच्छ हो चुका है, अब इसे क्या बनाना है? सुंदर बनाना है, ब्यूटीफुल। देखो ब्यूटीफुल इंग्लिश में नहीं, इंग्लिश में भी क्या सुंदर ही लिखा जाएगा। ओके, मैं तो बता रहा हूँ आप सभी को। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन, बारहवां क्वेश्चन कि रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ का नया नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो रेलवे सुरक्षा बल का जो नया नाम है वो रखा गया है, बताइए आप सभी, भारतीय रेलवे फोर्स, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा, भारतीय सुरक्षा बल, रेलवे सुरक्षा बल। तो ये है भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा इसका नया नाम रखा गया है, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी को। तेरहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि दिल्ली का औरंगजेब रोड, दिल्ली का औरंगजेब रोड नाम बदलकर क्या रखा गया है? ठीक है, दिल्ली की जो औरंगजेब रोड है उसका नाम बदलकर क्या रखा गया? उसका नाम बदलकर रखा गया है, बताइए, थोड़ा ऑप्शन छुप चुका है, सॉरी, ये रहा, कलाम रोड रखा गया। क्या है? कलाम रोड रखा गया है। और जो कलाम सर हैं, पीछे भी आया था, इन्हें missile man of the India कहा था। एक बात बताओ कि missile, missile women of India कौन है? मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया मैं आपको बता देता हूँ, ये हैं टेसी थॉमस, जो कि डी आर डी ओ की महानिदेशक हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रखना कि missile man of India is A P J Abdul Kalam, और औरंगजेब रोड का नाम कलाम रोड से है, और missile women of India is Tessy Thomas है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी समझ पाओगे। और अब देखिए, ये एक छोटा सा प्रयास मेरे द्वारा कि जो 28 अप्रैल था, जितने भी मुझसे हो पाए धीरे धीरे मैं बढ़ाऊंगा सेशन को, आप लोगों, लोगों को इससे बेहद फ़ायदा हो। पूरी मेरी कोशिश रहेगी। तो पहला क्वेश्चन आज का है current affairs 28 April की कोविड नाइन्टीन की वजह से किस सरकार ने एक साल तक की नौकरियों के लिए नई भर्तियों पर रोक लगा दी है? किस सरकार ने किया है ये काम? तो सर जी ये काम किया तो वाह ख़राब है, लेकिन सुन लो किया किसने है। ये है हरियाणा सरकार ने किया है, हरियाणा गवर्नमेंट ने किया। अब हरियाणा की बात हो रही है तो हरियाणा की जो राजधानी है वो तो सभी को पता है, हरियाणा और पंजाब की मिक्स जो राजधानी है वो है चंडीगढ़, ठीक है। इसके जो सीएम की बात करें तो सीएम जी हैं इनके मनोहर लाल खट्टर जी हैं। और बात करें इसके गवर्नर की, बताइए कौन है इसका जो गवर्नर है। आप सभी कमेंट बॉक्स में लिखोगे कि हरियाणा का जो गवर्नर है वो कौन है। तो दूसरा क्वेश्चन आज के सेशन का इन current affairs है कि किस देश ने कोड़े की सज़ा ख़त्म करने के बाद, किस देश ने कोड़े की सज़ा ख़त्म करने के बाद अब नाबालिगों को सज़ाए मौत पर पाबंदी लगा दी गई है। तो भैया ये था सऊदी अरब, जिसने कि कोड़े की सज़ा तो कर दी ख़त्म और साथ में नाबाल-, नाबालिगों को जो सज़ाए मौत देते थे हैंड टू हैंड, ठीक है, वो क्या कर दिया उन्होंने, पाबंदी लगा दी है। अब ये भी समझ चुके हैं कि प्रकृति किस कदर अपना कहर बरपाती है, तो इन्होंने भी कुछ ना कुछ सोचने विचारने का मन किया है, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है धीरे धीरे कि पाकिस्तान की किस महिला खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है। तो पाकिस्तान की ये खिलाड़ी हैं, कौन है? ये हैं सना मीर ने रिसेंटली अभी अभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है। महिला खिलाड़ी हैं ये पाकिस्तान की, तो याद रखना। चार नंबर क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन की वजह से किस देश में 50 टाइगर रिजर्व को हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है? तो ये अपना इंडिया है और भारत की राजधानी क्या है? नई दिल्ली है। ये सबको पता है, कई दिल्ली बोलते हैं, कोई बात नहीं, कौन सी है? नई दिल्ली है। चलिए सर नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी के रूप में शपथ ली है? तो सर जी ये जो शपथ ली है ये ली है, बताइए किसने? मैं आपको बताता हूँ, ली, ये ली है संजय कोठारी जी ने। किसने ली है? संजय कोठारी जी ने। मैं धीरे धीरे डिटेल्ड में भी जाऊँगा, आप समझने की पूरी पूरी कोशिश करना। देन सिक्स्थ वन जो क्वेश्चन है वो ये है कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, संपदा दिवस कब मनाया जाता है? विश्व बौद्धिक संपदा जो दिवस है वो मनाया जाता है, बताइए कब? ये मनाया जाता है 26 अप्रैल को। अब चर्चा कर देखो, 25 अप्रैल है, 25 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस। कौन सा मनाया जाता है? विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। और जो 18 अप्रैल है, 18 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? यह है विश्व विरासत दिवस। कौन सा? विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। और जो 22 अप्रैल है, 22 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है, अभी अभी निकला है तो विश्व पृथ्वी, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। कौन सा? विश्व पृथ्वी दिवस। लेकिन जो विश्व बौद्धिक संपदा दिवस है वो कब मनाया जाता है? 26 अप्रैल को मनाया जाता है। देन नेक्स्ट वन इज कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड फार्मा नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? कोविड फार्मा नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, तो बताइए किसने किया है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश ने किया है। किसने किया है? आंध्र प्रदेश ने किया है। और आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है, आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है, क्योंकि ये जो Covid pharma app mobile app क्या है कि जो व्यक्ति किसी भी मेडिकल पे, किसी भी केमिस्ट की शॉप पर जाकर जुकाम दर्द सिर दर्द की दवाई मांगता है, तो उसके उन्होंने कहा है कि इस पर नज़र रखी है, ठीक है। ज़्यादातर जो मेडिकल से संबंधित सेवा जो दुकानें हैं वही ज़्यादा सहयोग करेंगी। तो आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है वो है अमरावती। क्या है? अमरावती इसकी कैपिटल है। और उसके बाद जो सीएम है, इनके जो सीएम हैं वो है वाई एस जगमोहन रेड्डी हैं। कौन है? वाई एस जगमोहन रेड्डी हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे से समझ पा रहे हैं। अब देखिए नेक्स्ट वन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा कि आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ज़रूरतमंदों के लिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ज़रूरतमंदों के लिए, ज़रूरतमंदों की मदद के लिए help me mobile app launch किया है? Help me mobile app launch किया है। तो ये किया है, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता देते हैं, हरियाणा सरकार ने किया है। जो व्यक्ति, जो व्यक्ति अगर खाने में भी असमर्थ है, खाने में भी असमर्थ है, उसके लिए भी मतलब कि खाना मंगवा सकता है, पका हुआ खाना भी वह मंगवा सकता है, मतलब कि सारी सुविधा प्रदान की गई है, ठीक है। इसमें सारी की सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई गई है। तो ये स्टार्ट किसने किया है? हरियाणा सरकार ने किया है, ठीक है। हरियाणा सरकार, अभी अभी बात कर रहे थे हम सभी, और मैंने आपसे ऐसा भी कहा था कि हरियाणा के जो क्या है गवर्नर हैं वो मुझे लिख के बताना कि कमेंट बॉक्स में, ठीक है, अंत में। चलिए सर, नौ नंबर आज के दिन का अंतिम क्वेश्चन है। नौ नंबर में क्या कहा गया है कि देवानंद कोंवर जिनका हाल ही में निधन हुआ है, निम्नलिखित में से किन राज्यों के राज्यपाल रह चुके हैं, ठीक है, रह चुके हैं। तो बताइए किन राज्यों के राज्यपाल रह चुके हैं। तो देखो जो रिसेंटली, रिसेंटली मीन्स कि 2014 में ये इन्होंने का लास्ट राज्यपाल रहा था, वो तो थे त्रिपुरा। कौन से थे? त्रिपुरा थे। और ये तीन राज्यों के जो राज्यपाल रह चुके हैं वो हैं पश्चिम बंगाल, बिहार और त्रिपुरा है। पश्चिम बंगाल, बिहार और त्रिपुरा है। अब बात करें सबसे पहले त्रिपुरा की, तो अब एक बात बताओ, जो त्रिपुरा की राजधानी है वो क्या है? अगरतला है। अगर बात करें त्रिपुरा के सीएम सर की, तो वो कौन है? वो हैं विप्लव कुमार देब। कौन है? विप्लव कुमार देब हैं। अगर बात करें उनके गवर्नर की, तो रमेश बैस गवर्नर ऑफ त्रिपुरा हैं। दूसरी बात करें और कौन सा, यूपी का मैंने बता दिया आप सभी को। यूपी का क्या बताया था मैंने, सॉरी यूपी का बताया था मैंने आप सभी को, सीएम तो थे <clears throat> योगी आदित्यनाथ जी और गवर्नर थे आनंदीबेन पटेल और इनकी जो कैपिटल है वो लखनऊ है। फिर बात करते हैं पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल कलकत्ता इनकी है क्या बताइए, कैपिटल है। ममता बनर्जी इनके सीएम जी हैं। और बात करें गवर्नर की तो धनकर, जगदीप धनकर, कौन है? जगदीप धनकर जी इनके क्या हैं, गवर्नर हैं। और उसके बाद, उसके बाद देखिए बिहार, हाँ बिहार रह चुका है। बिहार की जो राजधानी है बताइए कौन, बिहार की राजधानी पटना। सीएम सभी को पता है, सीएम सभी को पता है, नीतीश कुमार हैं। बस गड़बड़ कहाँ पे होती है, गवर्नर, राइटिंग में मत जाना। गवर्नर कौन है? गवर्नर है चौहान जी, फागू चौहान। अच्छे से लिख देता हूँ, फागू चौहान, ठीक है। राइटिंग में मत जाना, बात सुनते रहना बस मेरी। राजस्थान हुआ, बिल्कुल राजस्थान का तो बिल्कुल पता होना चाहिए, आप राजस्थान से हो। राजस्थान के सीएम तो बच्चे बच्चे को पता है क्योंकि आप राजस्थान से बिलोंग कर रहे हो, ठीक है। तो राजस्थान के सीएम कौन है बताइए? अशोक गहलोत हैं। कौन है? अशोक गहलोत। और राजधानी कौन है? पिंक सिटी जयपुर है। कैपिटल लिखूं क्या? जयपुर। अब बताइए आप सभी जो इनके गवर्नर हैं, जो गवर्नर हैं वो बताइए कौन है? गवर्नर हैं इनके कलराज मिश्रा। कौन है? कलराज मिश्रा। कलराज मिश्रा कौन है इनके? गवर्नर है राजस्थान के। फिर हुआ त्रिपुरा भी हो गया, पश्चिम बंगाल, बिहार, त्रिपुरा, बिहार, केरल रह गया, ठीक है, सॉरी केरल रहा। अब बताइए केरल का क्या सीन है? केरल का जो कैपिटल है वो तो आसान है, तिरुवनंतपुरम, ठीक है, तिरुवनंतपुरम, ठीक है। राइटिंग पे मत जाना, बार बार बोलना, तिरुवनंतपुरम है। सीएम है इनके पिनरई विजयन। कौन है? पिनरई विजयन, विजयन, ठीक है, ओके। और बात करें गवर्नर की तो गवर्नर हैं इनके आरिफ नाम से हैं, आरिफ खान है, ठीक है, आरिफ खान है, बीच में शायद कुछ लगाते हैं, आरिफ खान, आरिफ मोहम्मद खान है शायद, ठीक है। तो ये बात है। तो नो क्वेश्चन आपने किए और आप सभी से मेरी गुजारिश है कि आप क्या करने वाले हो, आपको अगर सेशन अच्छा लगा तो कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करोगे आप सभी, चैनल को शेयर करने वाले हो और वीडियो को लाइक करने वाले हो। अगर आपको अच्छा लगे तो मुझे ज़रूर बताना। ये छोटी सी कोशिश जारी है आप सभी के लिए। जब तक लॉकडाउन नहीं खुलता तब तक हम प्रयासरत रहेंगे। मैथमेटिक्स की क्लास मेरी 12 बजे आती है, 12 बजे, 1 बजे क्लास साइंस की आती है और 1 से 15-20 मिनट की ये वीडियो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और कल्चर वाले सर से बात हो रही है तो हम उम्मीद है कि कल्चर भी जल्द ही स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। धन्यवाद के पात्र हैं आप। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, जय हिंद। Thank you, thank you very much.